So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं रिलायंस पावर एलटीडी के बारे में। और गाइस अगर देखा जाए तो स्टॉक में आज गिरावट हमें देखने को मिल रही है और कहीं ना कहीं स्टॉक में मैंने बोला था कि गिरावट आ सकती है और मैं अभी भी बोल रहा हूँ गिरावट आ सकती है, बट आपने थंबनेल में पॉजिटिव, अ, देखे होंगे पॉजिटिवनेस। बट गाइस अगर बोलूँ तो स्टॉक में ख़रीदारी करने के लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ सकता है, बट कल अगर ये स्टॉक सपोर्ट लेता है तो बिल्कुल तेज़ी आ सकती है। तो किस लेवल पे सपोर्ट ले सकता है हम उसके बारे में भी बात करेंगे और क्या कुछ इसमें टारगेट्स रहने वाले हैं तो उसके बारे में भी बात करेंगे। तो काफ़ी कुछ बातें करने वाले हैं इस वीडियो में, तो गाइस वीडियो को एंड तक देखो क्योंकि काफ़ी हेल्पफुल ये वीडियो आपके लिए होने वाला है। और अगर आप एक बिगिनर हो तो बिगिनर हो तो बिल्कुल ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि ऐसे ही स्टॉक आप ढूंढ रहे हो जो बिल्कुल लो कॉस्ट में मिले और बिल्कुल आप उसमें ख़रीदारी कर सको। तो रिलायंस पावर एलटीडी एक ऐसा स्टॉक है जिसमें आप आप इन्वेस्ट कर सकते हो। और देखा जाए तो गाइस स्टॉक में भले ही गिरावट है बट कहीं ना कहीं तेज़ी आने के इसमें संकेत हमें देखने को मिल रहे हैं। तो आर्क पावर के नाम से भी हम इसे जानते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फोर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। Reliance power LTD current price है और क्लोजिंग दी है बारह रुपये साठ पैसे के प्राइस पे। और देखा जाए कितना स्टॉक गिरा है, जीरो पॉइंट पैंतालीस पैसे तक स्टॉक गिर गया है थ्री पॉइंट फोर्टी फाइव परसेंट के हिसाब से। और स्टॉक में कंटिन्यू गिरावट आ रही है। और देखा जाए अब चलते हैं सीधा चार्ट पे, तो चार्ट को इजी तरीके से हम एक्सप्लेन कर देंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर अगर देखा जाएगा इस तो सपोर्ट लेवल्स यहाँ पर आपको क्लियरली दिख गए होंगे। तो एक सपोर्ट लेवल है, एक सपोर्ट लेवल है, यहाँ पर कई बार सपोर्ट ले चुका है और अब फिर से यहाँ पर सपोर्ट लेने की तैयारी में दिख रहा है स्टॉक। अगर गाइस यहाँ पर स्टॉक सपोर्ट लेता है इस लेवल पे तो यहाँ से ये बिल्कुल एक बड़ा हाई लगा सकता है, लगभग पच्चीस रुपये तक स्टॉक जा सकता है अगर सपोर्ट लेता है तो। बट गाइस इसमें एक चीज़ ये भी है, अगर यहाँ पर नेगेटिव चीज़ क्या है मैं वो भी आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो नेगेटिव चीज़ें और पॉजिटिव चीज़ें हम दोनों साथ में एक्सप्लेन कर रहे हैं। बट अगर देखा जाए कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़ों से तो बिल्कुल ये ऊपर की ओर जाता हुआ दिख रहा है। तो पच्चीस रुपये का टारगेट मेरा रहने वाला है अगर सपोर्ट लेता है तो। अगर सपोर्ट नहीं लेता है और इस लेवल को ब्रेकआउट दे देता है तो बिल्कुल इसमें नीचे आने की संभावना ज़्यादा देखने को हमें मिल रही है गाइस। और देखा जाए तो कहीं ना कहीं ये बियरिश पैटर्न भी हम इसे कह सकते हैं। तो बियरिश पैटर्न मैं किस लिए कह रहा हूँ, और कहीं ना कहीं यहाँ पर एक डबल टॉप जैसा पैटर्न भी बन रहा है। तो डबल टॉप जैसा पैटर्न अगर बनता है गाइस तो उसे बेयरिश पैटर्न भी हम कहते हैं। तो उसके हिसाब से भी यहाँ पर एक बेयरिशनेस हमें देखने को मिल रही है। तो काफ़ी यहाँ पर दो तरफा जो पॉसिबिलिटीज़ है स्टॉक में वो हमने आपसे डिस्कस की है और पच्चीस रुपये का टारगेट हम रख रहे हैं और बिल्कुल यहाँ पर सपोर्ट ले चुका है, यहाँ पर सपोर्ट ले चुका है, यहाँ पर सपोर्ट ले चुका है। कई बार टेस्ट करा किया है इस लेवल को, तो यहाँ पर भी अगर सपोर्ट लेता है तो ही आपको बाय करना है, सपोर्ट लेता है तो ही आपको बाय करना है। अगर यहाँ पर सपोर्ट नहीं लेता और इस लेवल को ब्रेक कर देता है तो ये नीचे की ओर आ सकता है। तो गाइस बढ़ते हैं अब आगे और पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर भी गिरावट ही है, चालीस पैसे के समथिंग स्टॉक गिर गया है minus three point zero eight percent के हिसाब से। और गाइस वही अगर देखा जाए वन मंथ के टाइम फ्रेम पर तो यहाँ पर एक रुपये पचास पैसे तक स्टॉक गिरा है दस पॉइंट चौंसठ परसेंट के हिसाब से। और देखा जाए छः महीने के छः महीने के टाइम फ्रेम पर तो यहाँ पर दो रुपये पैंसठ पैसे के आसपास स्टॉक गिर गया है गाइस। और देखा जाए तो twenty six point sixty three percent की यहाँ पर गिरावट हमें, यहाँ पर बढ़त हमें देखने को मिल रही है और दो रुपये पैंसठ पैसा स्टॉक बढ़ा भी है छः महीने के टाइम फ्रेम पर। और वही अगर देखा जाए ईयर एंड हाफ के टाइम फ्रेम पर तो यहाँ पर नौ रुपये दस पैसे तक स्टॉक बढ़ गया है। यहाँ पर टू पॉइंट सिक्सटी परसेंट के हिसाब से एक मूवमेंट है ऊपर की ओर। सो अब देखते हैं कि क्या कुछ स्टॉक में हुआ है। तो स्टॉक ओपन हुआ था यहाँ पर बारह रुपये पचासी पैसे के प्राइस पे, हाई लगाया था स्टॉक ने तेरह रुपये जीरो पाँच पैसे का और लो लगाया था बारह रुपये पचपन पैसे का। मार्केट कैप अच्छा है, यहाँ पर four point twenty nine thousand crore के आसपास का मार्केट कैप है और मार्केट कैप के हिसाब से तो क्लियरली पता चल जाता है कि स्टॉक एक मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में आता है। और पी रेशियो अगर देखा जाए तो सैंतीस पॉइंट चौंसठ का पी रेशियो भी आपको देखने को मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं फिफ्टी टू वीक्स का हाई और लो क्या कुछ है। तो फिफ्टी टू वीक्स के हाई की अगर बात करूँ अठारह रुपये पच्चीस पैसे का हाई भी आपको नज़र आ जाएगा और तीन रुपये जीरो पाँच पैसे का लो भी आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है। अब बढ़ते हैं आगे और रेजिस्टेंस लेवल सपोर्ट लेवल को देखेंगे। तो यहाँ पर अगर देखा जाए रेजिस्टेंस लेवल तो तेरह रुपये चालीस पैसे का फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है, सेकेंड रेजिस्टेंस लेवल तेरह रुपये पचहत्तर पैसे का है और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल है यहाँ पर चौदह रुपये पैंतीस पैसे का। सपोर्ट लेवल अगर देखा जाए तो यहाँ पर बारह रुपये पैंतालीस पैसे का फर्स्ट सपोर्ट लेवल है और सेकंड सपोर्ट लेवल ग्यारह रुपये पिचासी पैसे का है और थर्ड सपोर्ट लेवल ग्यारह रुपये पचास पैसे का दिख जाएगा। वही अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं प्राइस परफॉर्मेंस नेगेटिव है। अगर देखा जाए पिछले वन मंथ का, पहला अगर देखा जाए वन वीक का तो minus seven point zero one percent है, वन मंथ का देखा जाए minus eleven point twenty one twenty seven percent minus में ही है और थ्री मंथ्स का देखा जाए और पास्ट वन ईयर का देखा जाए तो यहाँ पर प्लस में है। देखा जाए थ्री मंथ्स का तो three point twenty eight percent यहाँ पर प्लस में दिख जाएगा। ईयर एंड हाफ का अगर देखा जाए two seventy point fifty nine percent plus में है। देखा जाए वन ईयर का two hundred and ninety three point seventy five percent यहाँ पर प्लस में दिख जाएगा।
थ्री इयर्स का अगर देखा जाए 58.14% यहाँ पर माइनस में दिख रहा है गाइस। अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि क्या कुछ स्टॉक में, अ, ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिल रहा है। तो 1 करोड़ के समथिंग का ट्रेड वैल्यू है और यस्टरडे की अगर बात करें 1 करोड़ के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और 1 करोड़ के समथिंग की है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। 1 वीक का एवरेज अगर देखा जाए तो 2 करोड़ के समथिंग का है ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी 2 करोड़ ही है। 1 मंथ की अगर बात करूँ तो यहाँ पर 2 करोड़ के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और 1 करोड़ के समथिंग की कॉम्बिनेंट डिलीवरी आपको देखने को मिल जाएगी गाइस। तो यहाँ पर ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी इंपॉर्टेंट होती है, मतलब वॉल्यूम्स हम इसे कहते हैं। तो यहाँ पर डिस्कस कर लिया, बढ़ते हैं आगे। तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के हिसाब से क्या कुछ हमें देखने को मिल रहा है, तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं पॉजिटिव है। 88% जो लोग हैं वो यहाँ पर बाय के लिए कह रहे हैं और यही अगर देखा जाए तो 8% जो लोग हैं वो यहाँ पर सेल के लिए कह रहे हैं और 4% लोग जो हैं वो यहाँ पर कह रहे हैं होल्ड के लिए। तो होल्डिंग के लिए भी कहा जा रहा है गाइस और बाइंग के लिए भी कहा जा रहा है, तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको क्या करना है। रेवेन्यू की देखें तो रेवेन्यू भी अच्छा खासा यहाँ पर अब बढ़त में था 2017 तक, बाकी टाइम तो यहाँ पर गिरावट से के साथ गिरता हुआ नजर आ रहा है। 2017 का अगर देखें दस हज़ार तीन सौ पचानवे करोड़ है और 2021 का देखें तो यहाँ पर डाउन है, हालांकि पॉजिटिव आया है 2020 से तो 7,934 करोड़। और अब देखते हैं नेट प्रॉफिट, तो 2017 का अगर नेट प्रॉफिट देखा जाए तो 1104 करोड़ है और 2018 में भी पॉजिटिव है 835 करोड़। 2019 और 20 में देखें तो माइनस में है और देखा जाए 2021 में तो प्लस में है 427 करोड़। और वही गाइस अगर देखा जाए यहाँ पर होल्डिंग पैटर्न तो यहाँ पर जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है 24.98% की है और जो एफ आई और डी आई की होल्डिंग है 3.3% की होल्डिंग है यहाँ पर एफ आई की, और डी आई की होल्डिंग है 3.51% और जो पब्लिक होल्डिंग है 68.21% की। सो गाइस काफ़ी कुछ बातें करी है हमने इस वीडियो में, बट आपको अवेयर रहना है। टारगेट्स तो मैंने बताया, लेवल्स भी मैंने बताया, बट डिपेंड करता है सपोर्ट के ऊपर। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.